हेलो दोस्तों, welcome back to another video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। ये खड़ी हुई है दोस्तों आप लोगों के सामने होंडा की डियो, जो कि 125 Repsol Edition है। दोस्तों होंडा का जो Repsol Edition का नाता है वो आप लोगों को पता ही होगा, काफ़ी पुराना है। होंडा की काफ़ी सारी बाइकों में Repsol Edition आता है। अभी इन्होंने अपनी मोपेड व्हीकल में भी Repsol Edition देने की कोशिश की है, कस्टमर को अपनी तरफ खींचने की कोशिश की है। तो I think जो स्पोर्ट्स सेगमेंट के मतलब कस्टमर है, जो कि स्पोर्ट्स बाइक पसंद करते हैं, उनको ये ग्राफिक ज़रूर पसंद आएगा और इस ग्राफिक की वजह से वो Honda Dio H smart को अपना बना सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में दोस्तों इसके बारे में कंप्लीट बात करने वाले हैं। I hope video आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल रही है। अब जायज़ सी बात है, अगर हम कोई भी चीज़ खरीदने वाले हैं, खरीदने की सोच रहे हैं, तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में ही सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। आपको बता दूं दोस्तों ये Repsol Edition है प्लस 125 एडिशन है, थोड़ा प्राइस ज़्यादा रहेगा। ये ex room price ninety two thousand three hundred rupees, जी हाँ बयानवे हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास की ये आपको दोस्तों एक्स रूम प्राइस देखने को मिल जाती है। ठीक है, फिलहाल अभी मैं On Road Price मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में काफ़ी बड़ा डिफरेंस होता है। फिर आप लोग बाद में कमेंट करते हैं कि भाई आपने गलत प्राइस बताया है जो भी है, इसलिए मैं फिलहाल मेंशन नहीं कर रहा हूँ। सो बात करते हैं इस व्हीकल के बारे में। सबसे पहले दोस्तों आप इसका ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन देख पा रहे हैं, जो कि मैंने आपको शुरू में बताया कि this is Repsol edition, तो वो तो आपको काफ़ी सुपर्ब देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको Repsol की ब्रांडिंग देखने को मिल रही है, यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल रही है, ठीक है। और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको Repsol Dio 125 की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। कलर ऑप्शन बहुत प्यारा है, काफ़ी अच्छा लगता है। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के रिव्यू में और हम बाइक बाइक इस व्हीकल का रिव्यू करते हैं। Sorry, this is not bike, it's a moped vehicle. सबसे पहले फ्रंट लाइट के बारे में बात करते हैं। फ्रंट में आप देख पा रहे हैं दोस्तों इस बाइक में आपको फुली एलईडी जो लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिलती है। यदि आप देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छी एलईडी जो लाइट है कंपनी ने आप इस बाइक में ऑफर की, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। और मेन लाइट की जो लाइट का जो इल्यूमिनेशन एंड जो विजिबिलिटी है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। जो टर्न सिग्नल लैम्प है दोस्तों वो आपके यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाएंगे। कैसी कंपनी ने बल्ब दिए हैं, लेकिन टर्न सिग्नल लैम्प भी काफ़ी अच्छे इसमें मिलेंगे। इसकी जो डीआरएल लाइट है डियो की वो एकदम ऊपर में मिलती है। यहाँ पे कंपनी ने डीआरएल लाइट दिया है, यहाँ पे आपको होंडा की ब्रांडिंग भी देखने को मिलेगी। बात कर लें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में दोस्तों यहाँ पे होंडा डियो में देख पा रहे हैं जो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन वो आपको बाइक में देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छे सस्पेंशन कंपनी ने ऑफर किए हुए हैं। टायर साइज में दोस्तों इस बाइक में फ्रंट में आपको जो टायर मिलते हैं वो देखने को मिलते हैं नाइन्टी नाइन्टी नब्बे नब्बे के जो टायर साइज है वो आपको फ्रंट में मिलते हैं। उसके बाद आप देख पा रहे हैं इसकी जो अलॉय व्हील है वो भी आपको ऑरेंज मिलती है, जो कि डियो Repsol Edition में ही मिलेगा।
बाकी एडिशन में आपको ब्लैक ही देखने को मिलता है। दोस्तों ब्रेकिंग में इस बाइक में आपको जो सिंगल डिस्क है वो भी आपको डियो में देखने को मिलता है। जी दोस्तों, सिंगल डिस्क साथ में आती है और आप देख पा रहे हैं इसका जो डिस्क है कितना प्यारा लग रहा है भाई, डिज़ाइन डिस्क का काफ़ी बेहतरीन हमें मिल जाता है। अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक, इस व्हीकल के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए बात करते हैं इसके इंजन के बारे में। दोस्तों इंजन टाइप में इसमें आपको डियो में बताना चाहूँगा 123.92 सीसी का एयर कूल्ड फोर स्ट्रोक ऐसा ही जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, दोस्तों डियो मैक्सिमम पावर में 8.16 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करती है एंड 10.4 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको डियो में देखने को मिलता है। ध्यान रखिए दिस इज़ 125 मॉडल, तो 125 के हिसाब से इसमें आपको काफ़ी अच्छी पावर मिल रही है। इसमें दोस्तों कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन मिलता है, फ्यूल सिस्टम में व्हीकल में एफआई देखने को मिलता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। दोस्तों इसकी बोर साइज 50 mm की है, स्ट्रोक साइज 63.1 mm के आसपास की देखने को मिलती है। इसमें दोस्तों आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो आपको इस व्हीकल में मिलेगा। साथ में देख पा रहे दोस्तों यहाँ पे आपको इसमें जो इंजन कट ऑफ स्टैंड है वो भी मिलेगा। जी आप स्टैंड लगा देंगे तो जो है व्हीकल बंद हो जाएगी, जब तक स्टैंड नहीं उठाएंगे तब तक ये ऑन नहीं होती है। सो ये तो दोस्तों इस व्हीकल का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन आपने देखा कि होंडा की तरफ से काफ़ी अच्छा इंजन मिल रहा है और जाहिर सी बात है भाई होंडा है, जापानीज़ ब्रांड है, तो भाई इंजन क्वालिटी तो सुपर आपको मिलेगी ही मिलेगी। बात करते हैं इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों dio 125 मिनिमम आपको लगभग 48 48 के आसपास का माइलेज जो है इजीली ऑफर कर देती है। टॉप स्पीड इसकी 95 किलोमीटर पर आवर के आसपास की है। 0 टू 60 में इसको लगभग 8.5 सेकंड के आसपास के लगते हैं। अब आते हैं दोस्तों इसके कुछ रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले मैं आपको रियर में ना इसकी टेल लाइट दिखाना चाहूँगा। तो ये कैसी आपको जो टेल लाइट मिल रही है वो कितनी अच्छी मिल रही है। आपकी टेल लाइट है जो कि बहुत अच्छी मिलेगी। ये टनल सिंगल लैप है, ये आपको देखने को मिल रहा है इसकी ग्रेबल जो कि काफ़ी प्रीमियम है। रियर के अगर टायर साइज़ के बारे में बात कर ले दोस्तों तो रियर में आपको नाइन्टी हंड्रेड के टायर साइज़ देखने को मिलेंगे। ये व्हीकल का एग्जॉस्ट है जो कि आपको काफ़ी अच्छा मिलता है। प्लस रियर में आप देख पा रहे हैं ये जो आपको मिल रहा है इसके सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। अब चलते हैं दोस्तों इसके स्पीडोमीटर की तरफ। अब स्पीडोमीटर में दोस्तों पहले आपको बता दूं भाई, आपको पता है ये आई स्मार्ट वाली है, ठीक है। पहले यहाँ से आप जैसा रेगुलेटर ही समझिए, इसे यहाँ से आप बंद चालू कर सकते हैं, ठीक है। घुमाऊंगा मैं ऑन हो जाएगा, ये ऑफ हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी लॉक नहीं है। आप देख पा रहे हैं इसकी की, देखिए अभी ये ग्रीन जल रहा है तो अभी ये बंद नहीं है, ठीक है, मतलब ये लॉक नहीं है। अगर मैं इसे लॉन्ग प्रेस करता हूँ तो ये रेड हो जाएगा और रेड होने के बाद जो ये बंद हो जाती है, ठीक है। फिलहाल अभी मैं बंद नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे वीडियो बनानी है, तो मैं ऐसे इसे ऑन कर लेता हूँ। ये अपना स्पीडोमीटर ऑन हो गया। देख पा रहे हैं डियो में दोस्तों आपको फुली डिजिटल मीटर जो हमें देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलेंगे। जैसे ये साइड स्टैंड इंडिकेटर है, ये फ्यूल इंडिकेटर है, ये स्पीडोमीटर है, ये आपका आरपीएम देखने को मिल जाता है। जी आरपीएम भी मिलता है डियो में। ये यहाँ पे आपको ट्रिप पॉइंट मिलता है, ठीक है, ये फ्यूल इंडिकेटर है, सॉरी ये फ्यूल इंडिकेटर नहीं है, ये फ्यूल इंडिकेटर है। ये ट्रिप मीटर है, यहाँ पे आपको क्लॉक भी देखने को मिलता है। यहाँ पे एक स्विच दिया है जिससे आप इसके चेंज करके देख सकते हैं और क्या चीज़ें हैं। माइलेज भी मिलेगा इसमें, एवरेज कितना दे रही है, रेंज भी है इस फील्ड में कितना और चलेगी, और टोटल किलोमीटर आपको मिल जाता है। स्विचेस में ये पाँच स्विच है, लो बीम हाई बीम, हॉर्न, यहाँ पे आपको आई स्मार्ट टेक्नोलॉजी क्या टाइप का जो है आपको एक स्विचेस भी देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं इसके स्पेस के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों स्पेस इसमें काफ़ी है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक आपको यहाँ पे स्पेस देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको एक काफ़ी बड़ा स्पेस देखने को मिल जाता है इजीली, जहाँ पे हम पैर रखते हैं यहाँ पे सामान भी कैरी कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको काफ़ी प्रीमियम से कैरी हुक मिलेगा और यहाँ पे भी आपको एक कैरी हुक देखने को मिल जाता है। सीट लेंथ देखेंगे तो उसकी सीट लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, आप काफ़ी कंफर्टेबल इसमें बैठ सकते हैं, दो पर्सन बैठ के इसलिए यहाँ पे हल्का लगेज भी कैरी कर सकते हैं। उसके बाद मैं सीट ओपन करके दिखाता हूँ आपको। तो ये हमारी सीट ओपन हो गई, you can see. Seat के नीचे भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा स्पेस आपको देखने को मिल रहा है। तो स्पेस जो है सीट के नीचे भी आपको बहुत अच्छा मिल जाएगा। उसके बाद आपके नॉर्मल फुटरेस्ट देख फुटरेस्ट कहता हूँ यार, नॉर्मल आपको किट मिलता है और एक आपको पेचकस भी मिल जाता है कि यहाँ पे तो आपको पाना भी मिलेगा। उसके बाद ये फ्यूल का मैं आपको इसे भी ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ से अपना फ्यूल कैप ओपन हो जाता है, यहाँ से अपन इसमें फ्यूल डला सकते हैं, तो आपको उतरने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि सारी कंपनी इस चीज़ में काम कर रही है। सो ये था दोस्तों ब्रांड न्यू dio 125 का Repsol Edition. वही अगर बात कर ले दोस्तों इसके थोड़े डिमिनेशन एंड कैपेसिटी के बारे में, तो इसकी जो ओवरऑल लेंथ है वो है लगभग डियो की ओवरऑल लेंथ है लगभग 1830 mm की। ओवरऑल जो वीथ है इसकी वो 707 mm की है। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है 171 mm की है। व्हील बेस इसकी 1260 mm की है। सीट हाइट इसकी 765 mm की है। आपकी हाइट अराउंड 4.8 या उससे ऊपर आप कंफर्टेबल राइड कर सकते हैं। इसकी जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी लगभग साढ़े पाँच लीटर के आसपास की देखने को मिल जाती है। सो ये था दोस्तों ब्रांड न्यू dio 125 के Repsol Edition का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये व्हीकल कैसी लगती है। पर्सनली भाई डियो तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे अच्छी लगती है। मैं आपको ज़रूर बोलूँगा कि अगर आप एक मोपेड व्हीकल के बारे में सोच रहे हो तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, आपको इसके साथ में जाना चाहिए। बाकी आपको ये कैसी लगी प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।